सो हलो गाई स्टार्ट करता है कुछ नम्बर थी का सल्यूशन एक्साइज 3.1 तो इसमें मैं डेटा को समराइज करते ता हूँ क्या दिया है यहाँ पर इसमें दिया है कॉस्ट ऑफ टू केजी ऑफ एपल्स एन वन केजी ऑफ ग्रेप्स इस गिवन एस रूपीज वन ग्रेप्स है और इसका कंबाइन कॉस्ट कितना यह है 300 रूपीज ना वियाब टू रिप्रेजेंट इस सिच्वेशन एलजबरीकली एस वल एस ग्राफिकली तो अलजबरीकल रिप्रेजेंटिशन कैसे करेंगे हमें यहाँ पर वेरियेबल्स जो है एक्स वाय वो किसे सपो ग्रेजी एड़ेजी ओफ एपल्स बतहए है क्या हो जाएगा 1कीजी ओफ एपल्स तो इसकेः इसके बद्विक ड्रेजेंटीशन कैसे ओगा स्भाइजि इसी इंटू x plus there is 1 kg of 1 kg of what grapes so 1 into y is equals to 160 and the next situation will be 4 x plus 2 y so it will be 4 x plus 2 y is equals to 300 okay so these are the two equations and these two equations represent a line which is which I'll name line 1 and line 2 and we have to plot this on the graph हमें इसे कहां पर plot करना है graph पर so plot कैसे करेंगे सबसे पहले इसके लिए हमें coordinates find करने होंगे तो चले मैं यहां पर coordinate का box बना लेता हूँ so देखे मैंने आपके लिए आप यह draw कर लिया है इस चीज को जो यहां पर table है यह मैंने अल्रडी बना लिया this is for the line 1 which is L1 and this one will be for the line 2 which is L2 अब मैं आपको यहां पर explain कर देता हूँ यह किस तरीके से हुआ यहां पर so चले देखे सबसे पहले क्या करना है मुझे यहां पर x के value क्या पट करना है यहां पर 50 so पहले equation में x के value 50 पुट करोंगा so 50 into 2 will be 100 और वो 100 is side minus में जाएगा तो y कितना हो जाएगा 60 so पहला point के लिए है and I'll name this to be a इसके बाद दूसरा देखे 60, 40 है so x के value of 60 पुट करों so यहां पर 60 जैसे आप पुट करोंगे you'll get 60 into 2 is 120 so 120 120 आप इसे is side लेके जाओगे minus में तो 160 minus 120 क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आपका 40 so b point b clear है आपको ठीक है मैं solve करके नहीं बता रहा हूँ easy है काफी second के लिए देखे हैं आपे आपको x के जगा पर क्या रखना है 70 so यहां पर 70 रखोगे 7 into 4 will be 280 ठीक है इसमझ में है 280 इसके बाद 280 जाएगा यहां पर minus में so 300 minus 280 will be 20 और 20 यहां पर देखे 20 आया so 2y equals 20 आएगा because यहां पर 2y है so y will be equal to 10 तो यह मुझे c point भी मिल गया b के लिए देखता हूँ मैं आप है अगर x की जगा पर मैं 75 पट करता हूँ या फिर y की जगा पर आप 0 पट करता हूँ y 0 है तो y जैसे 0 होगा तो मुझे मिल जाएगा 4x is equals to 300 and x will be equal to 300 by 4 यह होगा तो अब बताए अब x कितना हो जाएगा यहां से इसे डिवाइट करूँगा तो यह हो जाएगा 75 डिवाइट करिए 7 times में 28 यहां पर 2 जाएगा तो यहां पर 2 जाएगा 7 times में कितना होगा 28 यहां पर 2 जाएगा then 2 5s हा 20 x 75 आगा so this will be your point D अब इन्हें मैं graph पर plot करने वाला हूँ तो देखिए मैंने graph पर plot कर दिया यहां पर अब देख लेते हैं 50,60 so देखिए मुझे x-axis पर 50 जाना है then y पर मुझे 60 so यह मुझे मिल गया point A 50,60 so this will be the point A इसके बाद B के लिए देखता हूँ मैं B के है 60,40 so B के लिए देखिए आप 60 अब आप 60 पर जाएए और 40 पर तो यह रह point B और इन दोनों points से मुझे एक line मिल गई so this is the line 1 यह समझ मैं आपको अब बागी के 2 points देखते हैं आप है यह 70,10 तो यह रहा आपका 70,10 तो यह रहा देखिए 70,10 यह point है so this is the point C and 75,0 so this will be the 75,0 which lies on the x-axis and this will be the point D अब यह जो चारो points से आप देख रहा है यह line 2 form कर रहा this is forming line 2 and these two lines we can see are parallel to each other so guys this was the solution for question number 3 x-axis 3.1 so thank you guys for watching